इस वीडियो में आपको बहुत कुछ देखने को मिलेगा। ये देखिए सोलर पैनल किस तरह से टिल्ट एंगल अपना चेंज कर रहा है। गर्मी ठंडे के मौसम में अलग अलग एंगल पे सेट होता है। वीडियो में आगे बने रहिए। ये देखिए डीसी कुलर है। डीसी कुलर मतलब ये एक सिंगल बैटरी पर रात भर आपका कूलर चलते रहेगा। ये नॉन स्टॉप कूलर है, ये चौबीस घंटा लगातार चल सकता है। ये पंद्रह साल से ये मोटर चले आ रहा है। ट्रक में यूज़ हुआ करता था तो इसको लोग ट्रक में अपने लगा लेते थे और रास्ते भर ट्रक के बैटरी पे चलते रहता था। ये 12 वोल्ट का डीसी मोटर है, ये देखिए ब्लैक कलर का, ये 24 वोल्ट में भी मिल जाएगा, आप मार्केट में खोजिएगा तो 12 वोल्ट का। मार्केट में इसका प्राइस डेढ़ सौ रुपये, दो सौ रुपये, कहीं अढ़ाई सौ, कहीं तीन सौ ऐसे मिलता है आपके लोकल मार्केट में। ये पानी का टुल्लू पंप है, ये देखिए इसमें लगा है अठारह वाट का, तो इसको आप एसी से चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है घर के Inverter पे, चाहे तो आप डीसी वाटर पंप भी ले सकते हैं, लेकिन इसको एसी से चलाए अठारह वाट, कोई ज़्यादा कंजप्शन ज़्यादा हाई नहीं है। इसमें देखिए किस तरह से इसका एसी मोटर खोल के कूलर का इसमें इन्होंने डीसी मोटर लगाया है और ये कूलर चलने लगा, ध्यान से देखिए। और इसका एयर फ्लो बड़े वाले कूलर की तरह तो नहीं है, क्योंकि मैं अपने वीडियो में कभी गलत इन्फॉर्मेशन नहीं देता हूँ, लेकिन हाँ एक सिंगल लोग चाहे दो लोग के लिए ये इनफ है। अगर आपको चाहिए ठंडा हवा तो कूलर का आपको प्रोसेस पता होगा मैकेन कि इसके में क्या होता है कि आपको रूम के अंदर वेंटिलेशन चाहिए। अगर आप कूलर लगाते हैं तो खिड़की आप खोल दीजिएगा, एक तरफ से हवा एक तरफ से पास हो तो कूलर अच्छा वर्क करता है, उमस में थोड़ा दिक्कत होता है। तो देख सकते हैं किस तरह से ये नॉर्मल कूलर के बॉडी में इन्होंने डीसी मोटर 12 वोल्ट का लगा दिया है और अमेज़ोन पे आपको ये 400 समथिंग रुपए का मिल जाएगा, फ्लिपकार्ट पे भी 400 के आसपास मिल जाएगा। ये पानी का टुल्लू ऑन हो गया है। तो ये क्या है कि बैटरी पे आपका रात भर नॉन स्टॉप चलते रहेगा और दिन में सोलर पैनल से आपका बैटरी चार्ज होते रहेगा। तो ज़रूरी नहीं है कि आप सोलर बैटरी लें, कोई भी बैटरी पे आप सोलर चार्ज कंट्रोलर लगा के और कोशिश करें कि Mppt लें। Mppt क्या करेगा कि पूरा एफिशिएंसी सोलर पैनल का निकाल के देता है। तो एक सिंगल बैटरी अगर आप रखें हैं, बारह वोल्ट का Inverter रखें हैं, तो उस पर एक solar charge controller Mppt आप ले लेते हैं, तो मान के चले उस पर आप 500 से चाहे 550 वाट का अगर आप सोलर पैनल एक ही लगा देते हैं तो आपका काम चल जाना चाहिए। लेकिन आपका घर का लोड ज़्यादा है तो आप उस पर साढ़े चार चार सौ वाट का दो पैनल भी लगा सकते हैं, चाहे आप चार चार सौ वाट का दो पैनल, चाहे साढ़े तीन तीन सौ वाट का चौबीस वोल्ट वाला पैनल Mppt में बारह वोल्ट के बैटरी को चार्ज कर देता है। ध्यान से सुनिएगा, चौबीस वोल्ट का panel Mppt solar charge controller पे आपका बारह वोल्ट के सिंगल बैटरी को चार्ज कर देगा। आप चाहें तो बैटरी बैकअप बढ़ाना बढ़ाना चाहते हैं तो पैरेलल करके जोड़ सकते हैं। तो ये देखिए बहुत ईजी होता है इसको इंस्टॉल करना, बस नट बोल्ट को खोल के एसी मोटर निकाल के इन्होंने डीसी मोटर लगा दिया है और अमेजोन पे इसका तीन एम्पियर दिखा रहा है, मतलब छत्तीस वाट मोटर ले रहा है। तो ये सोलर बैटरी है। इसमें देखिए आप पिछले वीडियो में देखे होंगे कि कितना एनएलसी होता है, तो मैं आपको luminous का एन एस डी ग्यारह सौ का एनएलसी दिखाता हूँ। ये टू एम्पियर के आसपास ले रहा है, मतलब एनएलसी नो लोड करंट दो एम्पियर यानी बारह वोल्ट का एक एम्पियर होता है, मान के चलें अप्रॉक्स बारह वाट, दो एम्पियर मतलब चौबीस वाट, चौबीस वाट ये बैटरी से Inverter खुद खा जा रहा है।
बिना लोड पे, तो 24 वाट एक घंटे में, तो 10 घंटे में 240 वाट, दो दस घंटे में 240 वाट ही आपके बैटरी से खा जाएगा अगर आपका Inverter ऑन है नो लोड करंट पे। तो सारे Inverter ऐसे ही आते हैं, दो एम्पियर, तीन एम्पियर, कोई एक एम्पियर, तो ये ज़्यादा पावर लॉस नहीं माना जाएगा। कुछ कुछ Inverter में तीन तीन एम्पियर तक चला जाता है, किसी किसी में पाँच एम्पियर तक चला जाता है। तो ठीक है मिला जुला कर, और इसीलिए लोग ट्रांसफार्मर लेस Inverter की तरफ जा रहे हैं। लेकिन इंडियन ब्रांड में भी एक Ashapower है जिसकी N L C zero point seven ampere है, यानी कि Ashapower का अगर आप pure copper C R G transformer वाला Inverter लेते हैं तो उसका पावर लॉस बहुत कम होता है, एक तरह से वो ट्रांसफार्मर लेस की तरह है। ये देखिए पाँचवें नंबर पर एन एल सी दिया हुआ है, ये पाँच किलोवाट का सिस्टम का है। smarten पचपन सौ का वन पॉइंट एटी थ्री, तो पाँच किलोवाट का सिस्टम अड़तालीस वोल्ट का, अड़तालीस वोल्ट को अड़तालीस मल्टीप्लाई बाई one point eighty three करिएगा, लगभग आपका ये मान के चलिए कि अस्सी वाट के आसपास खा जाएगा smarten. Eapro का है अड़तालीस वोल्ट में छप्पन पच्चीस, पाँचवें नंबर पे वन पॉइंट फाइव एम्पियर यानी कि पचहत्तर वाट। लीव गार्ड का टू पॉइंट सेवन एम्पियर यानी कि लीव गार्ड सबसे ज़्यादा पावर लॉस कर रहा है, करीब डेढ़ सौ वाट के आसपास। ये देखिए जीरो पॉइंट एट एम्पियर ये ट्रांसफार्मर लेस Inverter का होता है जो चाइना से बन के इंडिया में आ रहा है, उसका एन एल सी। और जीरो पॉइंट सेवन एम्पियर आपका Ashapower का है, यानी कि Ashapower का नो लोड करंट बैटरी से आपका ज़्यादा पावर लॉस नहीं करेगा। इंडिया ट्रांसफार्मर लेस Inverter बनाने में लग चुकी है, तो अभी के टाइम में, करंट टाइम में ट्रांसफार्मर लेस के मुकाबले Ashapower बहुत अच्छा ऑप्शन है, नो डाउट। इसका मॉडल तीस चौबीस नोट कर ले, चौबीस वोल्ट में तीस चौबीस बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ निकाला है, जिस पे आप तीन हज़ार वाट तक के पैनल लगा लेंगे और दो हज़ार वाट तक के लोड चला लेंगे, और बहुत ही ज़बरदस्त है। इसके अंदर pure copper C R G O transformer दिया गया है, जो कि ट्रांसफार्मर लेस से काफ़ी बहुत ही वो अच्छा है और जिसकी लाइफ करीब पंद्रह साल चलने की उम्मीद है पूरी की पूरी। तो ये लाइफ में भी अच्छा है और उम्मीद है कि Utl का गामा प्लस जो कि एक बहुत ही अच्छा सर्विस देता है चौबीस वोल्ट में, इसका भी सुनने में आ रहा है कि सत्तर एम्पियर इसका सोलर कंट्रोलर कंपनी बढ़ा के देने वाली है। तो Utl एक भरोसेमंद कंपनी है, नो डाउट इसकी सर्विस अच्छी है। तो हम कंपनी से अपील करना चाहेंगे जितना जल्दी हो सके सर आप लोग इसका अपडेट दें कि सत्तर एम्पियर का इसका सोलर कंट्रोलर इसके अंदर भी जल्द से जल्द रिलीज़ हो। और ये Eapro का बत्तीस सौ का दो हज़ार तेईस मॉडल है। तो 2000 स्टार्टिंग में जब Eapro आया था तो उसके अंदर दो सोलर चार्ज कंट्रोलर के अलग-अलग जैक दिए हुए थे, लेकिन 2023 मॉडल काफ़ी सक्सेसफुल रहा क्योंकि इसमें 100 एम्पियर का सोलर चार्ज कंट्रोलर है। मेरा पिछले वीडियो में आप देखिएगा, मैं दिखाया हूँ किस तरह से मेरे एक फ्रेंड हैं, उनके Eapro बत्तीस सौ वी एम में 87 एम्पियर तक ये जनरेट किया है। दो दो पैनल का सीरीज़ लगाया था उन्होंने, 550 वाट के छः पैनल लगाए थे जिनका था दो दो का सीरीज करके, तो वो दे रहा था आपका 87 एम्पियर, फ़िलहाल वो सुनने में आ रहा है कि 90 प्लस एम्पियर दे रहा है। तो बहुत ही अच्छी बात है, कंपनियों को वर्क करना चाहिए। Eapro की यही एक प्लस पॉइंट है कि इसमें एम्पियर आपको अच्छा खासा मिल जाता है, जिस पे आप 3000 वाट 3300 वाट तक के पैनल जोड़ लेते हैं। लेकिन अब मार्केट में Ashapower 80 एम्पियर तक कहा गया है, तो इसको टक्कर देने के लिए, और Utl भी आने वाला है 70 एम्पियर का। अब एम्पियर वर्क क्या करता है, कैसे करता है, एसी कैसे चलता है, इसका पिछले वीडियो में सब कुछ बता चुका हूँ। बस इस बस कंपनी को ध्यान रखना है, Eapro की सर्विस अच्छी करे, इसकी सर्विस पे ध्यान दे और अपने वेबसाइट पे बिल्कुल मेंशन करे कि ऑल इंडिया इसकी सर्विस कहाँ कहाँ है। ये एक मैं Eapro से अपील करना चाहूँगा कि अपने वेबसाइट पे ये बताए कि इसका इंडिया में कहाँ कहाँ पे सर्विस है, इसको जल्द से जल्द अपलोड करे ताकि लोगों का भरोसा बना रहे। ऐसा ना हो कि लोगों का विश्वास उठने लगे, क्योंकि Eapro बहुत लोग यूज़ कर रहे हैं, मैं भी यूज़ कर रहा हूँ, मैं फुल्ली सेटिस्फाई हूँ, लेकिन कुछ लोग मुझसे कह रहे हैं कि इसका सर्विस में दिक्कत हो रहा है। से अपील करना चाहूँगा कि अपने स्टाफ से, अपने जो लोग इंजीनियर हैं उनसे आप प्लीज़ सर आप लोग सर्विस पे पूरा ध्यान दें। ये दो बैटरी का Inverter है, मैंने पैरेलल करके इस पर चार बैटरी लगाया है और चारों बैटरी चार्ज हो जाता है, नो डाउट। इसमें करीब मेरा 65 66 एम्पियर अभी निकाल के दे दे रहा है और मैं काफ़ी खुश हूँ अपने इस बैटरी से luminous के। तो ये luminous का डेढ़ सौ एच का Solar बैटरी है, दो बैटरी है, लेकिन मैंने पैरेलल करके चार बैटरी लगाया है। पिछले मेरा कई सारा वीडियो है, आप देखिएगा, उसमें बताया हूँ कि चार बैटरी कैसे लग जाते हैं। तो luminous का बैटरी का पूछना ही नहीं है। हाँ, कोशिश करें कि पाँच साल रिप्लेसमेंट वारंटी वाला ही बैटरी लें, जो कि मार्केट में तेरह हज़ार चौदह हज़ार में मिल जाएगा। वैसे बारह साढ़े बारह हज़ार का luminous का बैटरी है। Utl का दो सौ एच का बैटरी है, सी ट्वेंटी बैटरी है, लेकिन ये Solar के लिए यूज़ हो जाती है। आप चाहे तो नॉर्मल बैटरी Inverter के ऊपर भी आप अपने सोलर सिस्टम को यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए मेरा सोलर Inverter है, ये देखिए एम पी डब्ल्यू एम का सोलर चार्ज कंट्रोलर भी हम रखे हैं। तो सब कुछ यूज़ करके हमने देख लिया। पी डब्ल्यू एम से लाख गुना अच्छा एम पी पी टी है, नो डाउट। इस पर मेरा चार्ज हो जाता है दोनों बैटरी, क्योंकि मेरे पास पैनल बहुत ज़्यादा है। अभी आपको दिखाऊंगा, सब कुछ देखने को मिलेगा। तो कोशिश करें कि अगर आपका बजट कम है तो अपने नॉर्मल Inverter और बैटरी पे सोलर चार्ज कंट्रोलर smarten का, Ashapower का, चाहे Utl का लगा सकते हैं, या आप U T L gamma plus one K V की तरफ जा सकते हैं। और सुनने में तो ये भी आ रहा है कि Eapro पंद्रह सौ वी है, Eapro पंद्रह सौ वी ए बारह वोल्ट में आने वाला है, हंड्रेड एम्पियर का, जिस पे पंद्रह सौ वाट तक के पैनल, सोलह सौ वाट तक के पैनल लग जाएंगे। अगर हंड्रेड एम्पियर देगा तो पैरेलल करके उसमें भी दो दो सौ एच की दो बैटरी लग जाएगी, अच्छे से चार्ज हो जाएगी। चार्ज के लिए पचास एम्पियर दिया रहेगा और आप मान के चले चालीस एम्पियर से आप अपने घर का लोड चला लेंगे, तो वो काफ़ी अच्छा रहेगा। और U T L gamma plus current time में U T L gamma plus one K V, मतलब एक सिंगल बैटरी वाला Inverter में U T L gamma plus अच्छा है, बहुत अच्छा चल रहा है। और नॉर्मल फ़ैन को अपने घर में हटा के बी एल डी सी से कन्वर्ट करें। देखिए मेरा क्रम्पटन का फ़ैन है, थोड़ा सा इसमें साउंड आने लगा था, कई दिन पहले मैंने इसको लिया था, तो इसमें थोड़ा सा कट कट का हल्का सा साउंड आया मुझे। मैंने सर्विस इंजीनियर को बुलाया, देखिए कंप्लेंट रजिस्टर्ड किया, तुरंत क्रम्पटन वाले आ गए। पाँच साल का पूरे फ़ैन का वारंटी है, ये अट्ठाईस वाट का फ़ैन है क्रम्पटन का। तो आप B L D C fan Bajaj का, क्रम्पटन का, उसके बाद आपका एटमबर्ग का ले सकते हैं। ये तीनों कंपनी मेरी अच्छी है, मुझे अच्छी लगती है क्योंकि मैंने तीनों ब्रांड का अपना ये लिया है और मैं सेंसवी का भी लगाया हूँ, लेकिन उसमें भी दो साल हो गया, कोई कंप्लेंट नहीं है। तो क्रॉम्पटन के इस फ़ैन में ये होगा कि अगर आप सिंगल बैटरी पे तीन फ़ैन लगा देते हैं छब्बीस अट्ठाईस वाट के, तो आपका 120 वाट के अंदर तीन फ़ैन हो गए, पाँच पाँच वाट का बी एल डी सी, अरे पाँच पाँच वाट का बल्ब हो गया, मतलब अपने घर को 200 वाट पे लोड पे लेके आ जाएंगे। 200 एच की अगर आप दो बैटरी लगा देते हैं तो रात भर आपका पूरा 14 घंटा बैटरी पे घर का लोड, दिन में Solar पे चल जाएगा, ये आप मान के चलें। तो अपने नॉर्मल फ़ैन को बी एल डी सी में सीधे आप कन्वर्ट करने का कोशिश करें अगर आप बिजली बिल से परेशान हैं तो। नहीं तो अगर काम चल रहा है इंडक्शन फ़ैन से तो आप अपना पचहत्तर वाट वाला ही फ़ैन यूज़ करें। लेकिन बिजली बिल अगर आपको लग रहा है कि आप उसका ज़्यादा आ रहा है तो आप B L D C fan लगा देंगे तो आपका काम हो जाएगा। तो क्रॉम्पटन मुझे अच्छा लगा काफ़ी, मैं खुश हूँ इसके सर्विस से। तो इन्होंने जो आए हैं मैकेनिक, तो ये इंजीनियर भैया इसको पूरी तरह से सही कर दिए। इसका जो आवाज़ आ रहा था, इसका कोई नट बोल्ट डाउन था, ढीला था, उसको इन्होंने सही कर दिया। ये रिमोट से ऑपरेट होता है। एक नंबर पे पाँच वाट, दो नंबर पे दस वाट, तीन नंबर पे पंद्रह वाट, मैं अप्रॉक्स बता रहा हूँ, चार नंबर पे बीस वाट, पाँच नंबर पे अट्ठाईस वाट, इस तरह से अप्रॉक्स बता रहा हूँ, इस तरह से लेता है। तीन नंबर पे चलाएंगे तो पंद्रह से सोलह वाट लेगा। तो ये आपके हाथ में है किस तरह से देखिए टेक्नोलॉजी हाई हो रही है। ये देखिए गर्मी के दिन में Solar पैनल का टिल्ट एंगल जो होना चाहिए वो करीब पंद्रह डिग्री अठारह डिग्री। एक ऐप्स आता है जिसका नाम है सोलर सिटी, वो मोबाइल में डाउनलोड कर लें तो इसको मैं ऊपर उठा दूंगा। ठंडे के दिन में चालीस डिग्री तक नीचे चला जाता है, तो ये उस तरह से नीचे चला जाएगा। एक तरफ से ये फिक्स है, आप देखेंगे, अभी आपको आगे दिखाऊंगा पूरा वीडियो। ये आपको पैनल जो भी मंगाना है वारी की वेबसाइट से आप मंगा लें, क्योंकि वारी के वेबसाइट पे इस वक्त आपके घर तक डिलीवरी होके पैनल सबसे सस्ते मिल रहे हैं। और चीज़ लेना है तो एक ही बार तीस साल का छुट्टी हो जाएगा। तो अगर आपके लोकल मार्केट में अगर आपको पैनल नहीं मिल रहा है तो वारी की वेबसाइट से मंगा लें। बीस रुपया इक्कीस रुपया ऐसे चल रहा है वारी का पैनल, बीस रुपया वाट, इक्कीस रुपया वाट। और ये देखिए मैंने वीडियो बनाया इसके ऊपर किस तरह से मच्छर मर जाएंगे, तो कौन सा ये डिवाइस है, इसमें क्या-क्या मॉडिफिकेशन करना है कि आपके घर के सारे मच्छर मर जाएंगे। ये हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक और प्रूफ है, मैंने अपने वीडियो में बताया है। आप मेरा प्लेलिस्ट में जाके चेक करेंगे किस तरह से ये आपको मच्छर को मारता है, ऐसा डिवाइस कैसे रेडी करें अपने खुद से अपने घर में। बस मार्केट से ला के थोड़ा सा मॉडिफिकेशन इसमें करना है। देखिए मैंने मॉडिफिकेशन किया है, मोबाइल चार्जर से इसको मैं चलाता हूँ। तो ये क्या करेगा कि आपको केमिकल फ्री तरीके से, मतलब आपको हर महीने लिक्विड चेंज नहीं करना पड़ेगा। सत्तर रुपये हर महीने आपके वैसे ही बच जाएंगे। पाँच वाट सिर्फ ये लेता है मोबाइल का चार्जर, या मैक्सिमम दो एम्पियर का है तो दस वाट। ये तो मेरा देख लीजिए किस तरह से मच्छर मर रहे हैं, आपको वीडियो मिल जाएगा मेरे प्लेलिस्ट में। ये बारह वोल्ट के सिस्टम के लिए मैंने दो सौ पच्चीस वाट के लूम के पैनल और इसी तरह दो सौ पचास वाट के पैनल, उसके बाद फिर दो सौ पचास वाट का टाटा का पैनल, इस तरह से वारी का पैनल, luminous का पैनल, सब कुछ मैंने मतलब बारह वोल्ट का ये सब मैं पी डब्ल्यू एम पे यूज़ कर रहा हूँ। तो पैनल मेरे पास ज़्यादा है इसलिए मेरे पास दो दो बैटरी चार्ज हो जाता है।
और ये देखिए मैंने दो दो का सीरीज़ लगाया है, दो पैनल एक साथ सीरीज किया है, आठ पैनल लगाए हैं मैंने अपने Eapro के सिस्टम पे। तो करीब ये देखिए एक तरह से किस तरह से ज़मीन में फिक्स है, एक तरह से मेरा पैनल करीब नॉर्थ डायरेक्शन से ये फिक्स है ज़मीन से, साउथ डायरेक्शन से इसका पोजीशन अप डाउन करके चेंज हो जाता है। तो कैसे चेंज होता है आपको सब कुछ मैं आप वीडियो में बताने वाला हूँ। मैंने पॉली पैनल लगाया है क्योंकि उस टाइम पॉली पैनल सस्ते थे और मोनो पैनल थोड़े महंगे थे जब मैंने लगाया था। तो आज के टाइम में बाईफेशियल पैनल आ गया है, तो आप चाहे पॉली लगाएं चाहे मोनो लग, मोनो लगाएं, आपकी चॉइस है, दोनों पैनल अच्छे हैं। हाँ, लेकिन पैनल अच्छे ब्रांड का लें जिसकी सर्विस ऑल इंडिया हो, ताकि आपको तकलीफ़ ना हो। तो अगर आपको पैनल लेना है तो आप वारी की वेबसाइट से ले सकते हैं। वारी के पैनल अच्छे हैं, विक्रम के पैनल अच्छे हैं, गोल्डी के पैनल अच्छे हैं, luminous के पैनल अच्छे हैं, कई सारे ब्रांड हैं। लेकिन आप ये मान के चलें बाईस रुपये से ज़्यादा किसी पैनल का आप पर वाट ना दें। और 24 वोल्ट का पैनल तो बीस रुपये, बाईस रुपये, सत्रह रुपये ऐसे चल रहा है। लोकल मार्केट में कोई आपको सत्रह रुपये भी दे देगा अगर आप पता करेंगे तो। देखिए कितने लोग अपने घरों पे सोलर पैनल लगा चुके हैं। तो अब आ गया है ज़माना अपने छत पे एक सोलर पैनल इंस्टॉल कर लें, चाहे off grid करें चाहे ऑन ग्रिड करें। off grid मुझे ज़्यादा फ़ायदेमंद लगता है क्योंकि अगर गवर्नमेंट की न्यू इलेक्ट्रिसिटी पॉलिसी आ गई कि रात को आपका बैटरी बिजली बिल डबल आएगा तो काम करेगा। ये देखिए यही ट्रैक्टर वाला डल्ला में जो लगता है एंगल, यही मैं लगा के रखा हूँ, इसी पे मेरा पैनल चेंज होता है। इसका मैं पूरा वीडियो डाल चुका हूँ। ये देखिए वारी का पैनल है 330 वाट का, तो पूरा वीडियो मैं डाल चुका हूँ कि किस तरह से मेरा सोलर पैनल का टिल्ट एंगल चेंज होता है। गर्मी के दिन में अलग एंगल, ठंडे के दिन में अलग एंगल। तो मैं वीडियो बहुत जल्द डालने वाला हूँ अपना कि अपना एंगल चेंज करके और किस तरह से मुझे हर सीज़न में जनरेशन अच्छा मिल जाता है, वो आपको वीडियो बहुत जल्द आपको मिल जाएगा। तो यही है जो ट्रैक्टर के डल्ले में लगा होता है। देखिए नट यहाँ पे मैं टाइट कर ले रहा हूँ, जो सोलर पैनल साउथ डायरेक्शन से अप एंड डाउन हो जाता है, जिससे कि ठंडे में भी अच्छा जनरेशन मिल जाएगा, गर्मी में भी। और सारा इंस्टॉलेशन मैंने खुद से किया था, किसी इंजीनियर को मैंने नहीं बुलाया था, क्योंकि स्टार्टिंग में हमने जब बुलाया था तो मेरा पॉली पैनल जो ऊपर लगा है बारह वोल्ट के Inverter पे, उसको कनेक्शन में इतना गड़बड़ वो कर रहा था कि एक तरह से गड़बड़ हो जाता। मैंने यूट्यूब का सहारा लिया और सीख लिया किस तरह से कनेक्ट किया जाता है, सीरीज क्या है, पैरेलल क्या है। जैसे कि Eapro की वीओसी है, Eapro बत्तीस सौ वी ए की वीओसी है, तीन एक सौ दस वी ओ सी है। तो 550 वाट के पैनल की एक पैनल की वी ओ सी फोर्टी नाइन चाहे फिफ्टी होती है। तो 550 वाट के दो पैनल चाहे 330 वाट के दो पैनल सीरीज में लग जाते हैं Eapro में। उसी तरह सेम आपका U T L gamma plus तैंतीस पचास में भी दो दो पैनल की ही सीरीज बनेगी। Ashapower, Ashapower rover का शायद वी ओ सी ज़्यादा है, 150 की 165 के आसपास है, देखना पड़ेगा उसमें। तो जितनी ज़्यादा वी ओ सी उसी तरह से कैलकुलेशन आप करके लगाएं। Eapro में और Utl में दो दो पैनल की सीरीज़ तैयार होगी और उसको लास्ट में पैरेलल करके जोड़।